मैं हूं अनभिज्ञ तिथियों से, मगर संग्राम मालूम है। जो होगा युद्ध उस रण की मुझे हर शाम मालूम है। पितामह भीष्म क्यों ना साथ अब भी कौरवों के हो, मैं हर गलती पे बोलूंगा मुझे अंजाम मालूम है। एक बार जोरदार तालियों के साथ आमंत्रित करिए आदरणीय अजय अंजाम जी।
चंबल की धरती से मैं अजय शुक्ला अंजाम बेतवा की धरती को प्रणाम करता हूं। करुणा वरुणालय मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के चरणों में नमन। उनके पायक मेरे इष्ट मेरे आराध्य बाबा बजरंग बली को नमन, अभिनंदन, वंदन। पूज्य गुरुदेव जिनके दर्शन की अभिलाषा हिंदुस्तान के भारतवर्ष के प्रत्येक जातक में रहती है, आज वो समक्ष विराजमान हैं, उनको भी प्रणाम करता हूं। कविता की सुचिता की दो परिभाषाएं आदरणीय वेदव्रत वाजपेयी जी, आदरणीय दादा प्रकाश पटेरिया जी मंच पर मौजूद हैं, उनके चरणों में प्रणाम करता हूं। मेरी कविता की यात्रा के शुरुआती साथी और बहुत ही भव्य कवि इस मंच पर हैं, उनको प्रणाम करता हूं। चार पंक्तियों से देखना चाहता हूं। मुझे लग रहा था कि यहाँ जितने भी लोग हैं जितेंद्रिय लोग हैं। आदरणीय ऑस्ट्रेलिया की यात्रा से पटना गए, पटना से यहाँ आए, उन्होंने नींद त्याग रखी है। हम कवियों को सुनने के लिए वो अभी तक मंच के समक्ष विराजमान हैं, इससे बड़ा उनका उपकार हम पर नहीं हो सकता। मैं सामने भी देख रहा हूं बहुत से जितेंद्रिय लोग बैठे हैं जिनकी आंखों में नींद नहीं है। मैं ये देखना चाहता हूं कि मैं उनको थोड़ा सा और जगह पाता हूं या नहीं जगह पाता हूं। मैं घर से चला तो इस बात को लेकर के आनंदित था कि गुरु पूर्णिमा के पर्व पर इतने भव्य मंच जिस पर जीवन भर से आने की अभिलाषा थी उस पर पहुंच रहा हूं। और प्रसन्नता ये थी कि अपने जन्मदिन की पूर्व संध्या पर कवि सम्मेलन पढ़ने को मिलेगा। लेकिन समय का काल का निर्णय देखिए, बजरंगी का निर्णय देखिए कि आज 20 जुलाई को मुझे कविता पढ़ने को मिल रही है और जन्मदिन के पावन पर्व पर इन्हें प्रणाम करने का अवसर मिल रहा है।
हाय हाय, वाह वाह वाह
चार पंक्तियों से जुड़ जाना, थोड़ा सा इको देना। हमारे कंठ से रण का अटल संग्राम बोलेगा।
वाह।
कुछ लोगों को यह भी बताना चाहिए, गुरुदेव आप खड़े हो जाओ, पीछे हमारी अक्षौहिणी खड़ी है। हमारे कंठ से रण का अटल संग्राम बोलेगा, जो बन के हो गया तैयार अब वो धाम बोलेगा।
हाँ हाँ।
तालियां अभी कमजोर हैं, चौथी पंक्ति पर दोनों हाथ हवा में उठे हों, चाहे चार बज रहे हो चाहे पांच बज रहे हो, मुझे पता नहीं है। जो मैं चाहता हूं, जो बाबा चाहते हैं, महाराज जी चाहते हैं, वो बोलना है सबको एक साथ। हमारे कंठ से रण का अटल संग्राम बोलेगा, जो बनके हो गया तैयार, अब वो धाम बोलेगा। हमारे राम जी के नाम पर यदि आंच आई तो, हमारे राम जी के देश पर यदि आंच आई तो, जो बेटा राम का होगा वो जय श्री
राम बोलेगा। वाह,
सो गए हो आप लोग, क्षमा करना, सो गए हो, आवाज नहीं सुनाई पड़ी। एक बार साथ दोगे, दोबारा कोशिश करता हूं। दोनों हाथ गगन की ओर हों, मुट्ठियां बंधी हुई हों, अपने जीवंत होने का प्रमाण दें। मेरे साथ सिर्फ एक बार बोलिए जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम।
एक कविता जिसका परिचय दे दिया मेरे छोटे भाई ने। महाराज श्री, हम हिंदुआ समाज की बात करें, सनातन की बात करें, उसकी स्थापना की बात करें, तो ये भी अनिवार्य है मेरे भाइयों कि हम उन लोगों का स्मरण भी करते चलें, उनको श्रद्धांजलि भी देते चलें जिन्होंने अपने समय में, अपने काल में इस सनातन की रक्षा के लिए अपने प्राणों का उत्सर्ग किया। ऐसा ही हमारा एक नायक, राजस्थान का वो महायोद्धा महाराणा प्रताप और उसके घोड़े चेतक की एक छोटी सी कविता निवेदित करना चाहता हूं। आपकी तालियां अगर मेरे कानों तक पहुंचेंगी तो मैं दोगुने उत्साह से आपको कविता सुना पाऊंगा।
स्वागत स्वागत भैया।
मुगलिया काल में जलालुद्दीन अकबर के गाल पर कमाल के चांटे सा पड़ा था युद्ध।
आहा, वाह,
दादा, हल्दी घाटी का युद्ध भारत के दूसरे युद्धों से कैसे अलग था, बस इतना सा एक छंद है, कविता निवेदित करता हूं।
स्वागत दादा।
मुगलिया काल में जलालुद्दीन अकबर के गाल पर कमाल के चांटे सा पड़ा था युद्ध। राजा मेवाड़ के प्रताप महाराणा उनके माथे पर सोने के मुकुट सा जड़ा था युद्ध। हल्दी की घाटी में, वीर परपाटी में, मेवाड़ की माटी में मौत सा अड़ा था युद्ध। दूजे युद्ध, अन्य युद्ध, घोड़े पर बैठ लड़े शेर। महाराज जी, हल्दी घाटी का युद्ध कैसे अलग था, एक प्रतीक, एक बिंब स्थापित करता हूं, और अगर ठीक बात आपके बेटे ने कह दी हो तो बड़ा आशीष देना। हल्दी की घाटी में, वीर परपाटी में, मेवाड़ की माटी में मौत सा अड़ा था युद्ध। दूजे युद्ध, अन्य युद्ध, घोड़े पर बैठ लड़े शेर, वहां शेर पर सवार बबर शेर ने लड़ा था युद्ध।
आहा, वाह जय भैया, कमाल कर दिया, वाह वाह वाह।
वहां बबर शेर ने लड़ा था युद्ध, शेर पर सवार बबर शेर ने लड़ा।
आहा, अरे जिंदाबाद, आशीर्वाद लीजिए महाराज श्री से, कमाल कर दिया, वाह वाह वाह। ये सौभाग्य है सभी कवियों का, कमाल कर दिया जय भैया, वाह।
चार पंक्तियां और यहीं से निवेदित करता हूं कि भारत की माटी का वंदन अनेक बार चंदन समान इसे मस्तक लगाता हूं।
आहा।
मंच भी सुने आशीष दे। भारत की माटी का वंदन अनेक बार चंदन समान इसे मस्तक लगाता हूं।
आहा।
राजा मेवाड़ के प्रताप महाराणा उन्हें श्रद्धा की शौर्य शब्द समिधा चढ़ाता हूं।
वाह।
वीर रजपूतों की वसुंधरा वो वीर भूमि, रंगीले राजस्थान को मस्तक झुकाता हूं। अरे तालियों की गूंज से हौसला बढ़ा दो आप, चेतक की टापों की गूंज सुनवाता हूं,
अहे वाह वाह वाह।
गूंज सुनवाता हूं, चेतक की टापों की गूंज सुनवाता हूं।
हाँ तबला वाह।
निवेदित करता हूं, सुनिएगा। पानी है बनास का, इस पानी से तुम तनमन धो लो।
आहा।
मित्रों, बनास एक नदी है जो मेवाड़ में कुंभलगढ़ के किले के पास से बहती है। उसी का पानी पीकर राणा की शिराओं में वो तेजाब खौला था कि एक बार नहीं, हल्दी घाटी के युद्ध से लेकर दिवेर की घाटी के युद्ध तक छह बार अकबर को पटक कर मारा। तब कोई बाएं हाथ से इतिहास लिखने वाला इतिहासकार गुरुदेव लिखता है अकबर द ग्रेट. तो इस छोटे से कवि को पीड़ा होती है। आज आपको साक्षी मानकर, bageshwar dham को साक्षी मानकर ये अजय अंजाम एक घोषणा करना चाहते हैं कि पौरुष के मामले में, पराक्रम के मामले में, युद्ध कौशल के मामले में, वीरता के मामले में इस भारतवर्ष में अगर कोई एक शख्स ग्रेट था, एक व्यक्ति महान था, तो वो अकबर द ग्रेट नहीं, हमारा महाराणा प्रताप महान था।
वाह।
उसको नमन करती हुई पानी है बनास का, इस पानी से तुम तनमन धो लो।
आहा।
इस बहादुरी की धरती में तुम पौरुष की फसलें बोलो।
वाह।
तुम वीर पुत्र हो वीरों के, वीरों जैसे निर्भय डोलो। बस एक धर्म है देशभक्ति, तुम इसके अनुयायी हो लो। अब साथ देना है प्यार अगर इस धरती से, तो फिर दोनों बाजू खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की
जय।
कौन थे महाराणा, परिचय निवेदित करता हूं। जो सूरज के आगे चलता, उषा जिसके आने से प्रभा होती है, जो सूरज के आगे चलता वो उस रथ का हकवैया था।
स्वागत भैया। आहा।
जो नाव डूबती जाती थी वो उसका प्रबल खिवैया था। उस नर नाहर ने मातृभूमि का पूरा कर्ज उतारा था। राणा प्रताप मेवाड़ गगन पर चमका एक सितारा था।
आहा।
ये उदय सिंह राणा का सुत बचपन से ही अभिमानी था। आकाशी विद्युत सा चंचल यह चक्रवात तूफानी था। ज्यों जन्म लिया अंजनी कोख से वीरव्रती हनुमंता ने, वैसे ही सिंह जना था ये श्री बाई जी जयवंता ने।
जवंता ने है।
वैसे ही सिंह जना था ये।
बच्चे जिंदाबाद, वाह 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 वाह।
नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था, माथे पर सूर्य चमकता था, अंतस की आभा से मानो पूरा ही पिंड दमकता था।
हाँ। वाह। वाह।
ज्यों बाल भास्कर भोर प्रहर से प्रतिक्षण बढ़ता जाता है, वैसे ही ये मेवाड़ राज्य का सूरज चढ़ता जाता है।
हाँ।
जैसे जैसे भुजदंडों की मछलियां अकड़ती जाती थीं, वैसे वैसे मेवाड़ भूमि की चिंता बढ़ती जाती थी।
वाह।
घर में थी फूटन और मुगल के रोज आक्रमण होते थे। थे चंद विभीषण जो खुद ही गद्दारी का विष होते थे। ये एक समय की साजिश थी, ये एक काल की साजिश थी। इस साजिश के साक्षी हो लो राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की गुरुदेव हल्दी घाटी के युद्ध का दृश्य रखता हूं।
जय बोलो।
पटेरिया दादा जैसे, वेदव्रत वाजपेयी जैसे बड़े कवियों ने बताया कि अगर युद्ध के दृश्य में ध्वन्यात्मकता आ जाए, शब्दों से तलवारें चलती हुई दिखाई पड़ जाए, धनुष की आवाज सुनाई पड़ जाए, तो कविता बड़ी होती है। कोशिश मैंने की है, आशीर्वाद आप सबका मांगता हूं।
स्वागत भाई।
मुगलों के राजा अकबर ने षड्यंत्र रचा, आघाती था, है, लेकिन प्रताप का तेवर भी तेजाबी था, प्रतिघाती था।
आहा।
अकबर ने राजा मान सिंह को सेनापति बनवाया था, रजपूती सेना के विरुद्ध रजपूतों को भड़काया था।
आहा।
रणक्षेत्र बनी हल्दी घाटी, चतुरंग शत्रु अनी अड़ी हुई, उसके विरुद्ध थी राणा की बलिदानी सेना खड़ी हुई। अब सुनना कविता।
आहा।
इस बीच युद्ध के शंख बजे, रणढोल बजे, मृदंग बजे, घड़ियाल बजे, घन घनन घनन, जो झारू युद्धक जंग बजे, बज उठी तेग तलवार बजी, मुगदर बरछी करवार बजे, बंदूकों की शहनाई संग तोपों के मुखर सितार बजे, दोधारी बाजी खन खन, छुरियां छम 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 छाप बजी, झन झन झनाक झन चंद्रहास, दुश्मन की गर्दन नाप बजी, धनुषों की डोरी धन धन, और तीर बोलते सन्न सन्न, घोड़ों की घंटी टन टन, हाथी का घंटा घन घन, अरे सिर कटकर गिर जाते थे।
आहा।
जयमल राठौर और कल्ला राठौर, दो देवताओं का नाम लेता हूं रा-, राजस्थान की माटी से हल्दी घाटी के युद्ध में। जयमल ने अपने कल्ला को कंधे पर बिठाला, गोली लगने के बाद चारों हाथों से युद्ध लड़ा। महाराज श्री, मुगलिया सेना इस चमत्कार में थी कि कौन सा देवता है चारों हाथों से युद्ध लड़ता है। मैं अभी उदयपुर गया तो मैंने देखा कि वहां के लोगों ने मंदिर में चतुर्भुजी देवता के रूप में स्थापित किया।
आहा।
हम उस भारत के लोग हैं जो अपने वीर योद्धाओं को देवता की तरह पूजा करते हैं। तब निवेदन करता हूं, सिर कटकर गिर जाते थे पर लोथें ही अड़ती रहती थी और कहीं विलग धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी, और कहीं विलग धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी।
जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह वाह। आहा। हाँ। हे, वाह। जिंदाबाद।
अरे जिसको भंबोड़ देता चेतक उसका बख्तर कट जाता था, जिसको भाला घुस जाता था गुब्बारे सब फट जाता था।
आहा। हे।
अगली पंक्ति में महाराज जी बड़ा आशीष, वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था, वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था, जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था,
आहा। हाँ। जिंदाबाद। वाह अजय भैया आशीर्वाद लीजिए।
जिस ओर।
वाह, कमाल कर दिया आज आपने भैया, वाह, अद्भुत कविता, ऐतिहासिक कविता, और ऐसे पावन पुनीत मंच पर आपने पढ़ी, बहुत अच्छा।